Hey, hello, hi, नमस्ते, welcome to my channel. I am Aarti Kushwaha. उम्मीद करूँगी आप सब अच्छे होंगे। So finally I am here with a blog. और आप लोग इतना ज़्यादा डिमांड करते हो ब्लॉग को लेके कि आरती हमें व्लॉग चाहिए, व्लॉग। एंड मैं कभी भी हॉल वीडियो बनाऊँ या कोई सी भी सिट डाउन वीडियो बनाती हूँ तो आप लोग का डिमांड यही रहता है, आरती हमें तो व्लॉग चाहिए। एंड मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं Bihar में आई हूँ और इवन मैंने जनरी जनरी बोल रही हूँ, देखो जर्नी भी शेयर की थी, ट्रेन जर्नी कि कैसी क्या रही, अकेले में आई थी, तो वो भी आपने देखी होगी। अगर नहीं देखी है तो जाकर चेक ज़रूर करिएगा। एंड मैंने ये भी बताया था कि यहाँ पे कोई बैकग्राउंड नहीं है, मैं क्या ही शूट करूँ, आप लोग ब्लॉग वगैरह के लिए बोल रहे थे तो, बट आपने बोला कि दीदी जैसा जो भी आप प्लीज़ शेयर करो। एंड मैं अभी ब्रश कर रही हूँ एंड ब्रश करने से पहले मैंने और भी काम कर लिए, घर के काम करके फ्री होने के बाद मैं ब्रश कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने वो सही चीज़ें इसलिए शूट नहीं की क्योंकि मुझे ना अभी शूट का काम करना है और वो सारी चीज़ें अगर मैं शूट करने बैठती तो काफ़ी ज़्यादा टाइम टेकिंग हो जाता, ठीक है। एंड यहाँ सेम जगह मैं कुल्ला कर रही हूँ ताकि जो पानी है वो पेड़ों को मिल जाए। ऑल्सो यहाँ बाहर बाल्टी रखी होती है ताकि हम बाहर का कोई भी काम करके आए ना तो हाथ पैर हम यहीं से धो के फिर अंदर जाएँ। और घर के अंदर का सीन मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। ऑल्सो घर में सीमेंटेड नहीं हुआ है, मिट्टी मिट्टी वाला एरिया है घर के अंदर का, बट मैं आपको दिखाऊंगी बट टाइम के बाद।
वीडियो में आगे जाने से पहले यहाँ पे मैं आपके साथ बात करने वाली हूँ everteen bikini hair removal cream के बारे में। And this is in variant silky, there is also some other variant, if in case you want to try them you can. Easy application and removal के लिए यहाँ पे स्पैचुला भी मिलेगा, साथ ही साथ कॉइन टिश्यूज भी यहाँ पे मिल जाते हैं जो कि सुपर क्यूट है, मुझे बहुत ज्यादा क्यूट लगते हैं ये। अगर आपके मन में ये डाउट है कि इसको यूज करने से स्किन डार्कनिंग होगी तो वो नहीं होता है, ना ही कोई रैशेज होते हैं, साथ ही साथ कोई गंदी बदबू भी नहीं आती है इसको यूज करने के बाद। इसको यूज करना भी इजी है और स्किन के लिए सेफ भी है। करना क्या होता है, स्पैचुला की मदद से आपको क्रीम को ना स्प्रेड करना है कुछ इस टाइप से। एंड मेक श्योर ये करिएगा कि आपके जो इंटीमेट एरिया के जो हेयर्स है उनकी लेंथ ज्यादा ना हो, because अपन को जो क्रीम है ना उससे हेयर को पूरा कवर करना होता है जितनी लेंथ होती है। तो आप ट्रिम कर लीजिएगा, उसके बाद आप इस क्रीम को लगाइएगा कुछ इस टाइप से। एंड पाँच से पाँच मिनट लगभग, ज्यादा से ज्यादा पाँच मिनट तक रखिए। एंड उसके बाद जो कॉइन टिश्यूज में आता है वाटर में डिप करिए कुछ इस टाइप से। एंड ये पूरा ओपन हो जाता है, एकदम टिश्यू के जैसे पूरा खुल जाता है। एंड उसके बाद आप वाइप कर लीजिए एंड you are done. इसके अंदर क्रैनबेरी एंड कुकुम्बर जो कि स्किन को सॉफ्ट एंड स्मूथ बनाता है। एंड साथ ही साथ इसमें मैनुअल मिल जाता है, इफ इन केस आपको रीड करना है कि इसको कैसे यूज करना है, मैंने बता दिया, but still if you want to know about it in detail तो मैनुअल मिल जाता है, उसमें आप सब रीड कर सकते हो। जो कि इंपॉर्टेंट है, यूज करने से पहले पैच टेस्ट जरूर कर लीजिएगा। You will get the product link in the description box, हो जाइए और चेक करिए। इसके और भी वेरियंट आते हैं तो उनको भी चेक करिएगा। मैं यहाँ पे वीडियो शूट कर रही हूँ एंड वहां पे वो चिड़िया देखो ऊपर, वहां पे एक चिड़िया बैठी हुई है, आवाज करती रहती है वो हमेशा।
देख रहे हो ना कैसे इसने अभी टप से मारा, पूरे दिन यही करती है। इसके चक्कर में मैं कुछ बोलती हूँ ना, वॉइस ओवर करती हूँ तो प्रॉब्लम जाता है। अब खाना खाने की बारी आती है because मुझे बहुत ज़्यादा तेज़ भूख लगी हुई है। तो यहाँ पे आज मैं खाने वाली हूँ दूध रोटी। एंड Bihar को लेकर मैं बात करूँ, यहाँ के लोग नाश्ते में ऐसा नहीं है कि हल्का फुल्का कुछ खाएंगे, जैसे कि नमकीन हो गया ये वो। मेनली जहाँ पे मैं रहती हूँ वहाँ का तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे चाहिए हैवी ब्रेकफास्ट लाइक रोटी सब्जी। तो रोटी सब्जी सुबह बनती बनती है और मेरे घर में ऐसा है रोटी सब्जी सुबह चाहिए चाहिए। मैं हल्का फुल्का खा लेती हूँ, मुझे चल जाता है, बट जो मम्मी पापा लोग हैं उनकी शुरू से आदत रही है सुबह का हैवी खाने की, क्योंकि यहाँ के लोग नाश्ते में यही रोटी सब्जी ही खाते हैं। एंड सब्जी इसलिए नहीं बनी है because mummy थोड़ा सा काम में बिज़ी हो गई थी, क्योंकि और भी घर का काम वगैरह चल रहा है, तो मैं बना नहीं पाई क्योंकि मुझसे अच्छे से सब्जी बनती नहीं है। बट हाँ, काम चलाओ बना लेती हूँ, बट मेरा थोड़ा सा भाव बढ़ा हुआ था कि मेरे से नहीं बनती, मैं नहीं बनाऊँगी। तो रोटी बस मैंने बना दी थी, बाकी जो दूध था तो इसलिए मैं दूध रोटी खा रही हूँ। एंड जितने भी लोग Bihar के हैं वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा नाश्ते में आपके यहाँ पे क्या बनता है, क्योंकि बहुत से लोगों ने मुझे ऑलरेडी बताया कि नाश्ते में हमारे यहाँ सुबह रोटी बनती है, फिर दिन में दाल चावल, फिर शाम को रोटी। सेम चीज़ मेरे यहाँ भी ऐसी होती है, ठीक है। मम्मी ने पहले ही नाश्ता कर लिया था because उनको काम देखना था, घर का जो काम चल रहा है, because बिना काम देखे काम हो नहीं सकता है, इसलिए मैं अलग से जाके सीढ़ी पे बैठ के खाती हूँ। ऑल्सो बाहर का जो नज़ारा होता है उसको देख के इंजॉय करके मैं खा लेती हूँ, थोड़ा बहुत फ़ोन भी मैं चला लेती हूँ। एंड उसके बाद थोड़ा सा मैं बाहर का सीन इंजॉय करने जाती हूँ। यहाँ जो है एक ये गाय का बच्चा, तो इसको थोड़ा सा मैं खिला लेती हूँ। जानता है, पता है मैं दूर खड़ी रहूँगी ना तो ये दूर से देखेगा देखेगा देखेगा, तो मैं थोड़ा बहुत जाती हूँ इसके पास, थोड़ा सा इसको सहला के आ जाती हूँ। मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, मतलब जानवरों के पास रह के खेलना, कुछ कुछ जानवरों को छोड़ के, ठीक है। और ये स्टेट रोड है सामने की बड़ी सी रोड, यहाँ पे ना खाली नहीं रहता, दिन भर गाड़ियाँ चलती रहती हैं, पै पै पी पी पी, इतनी आवाज़ आती क्या बताऊँ। एंड यहाँ पे जानवरों का भी एक्सीडेंट काफ़ी होता है। कल ही एक्सीडेंट हुआ था, तो मैंने उस जानवर को जो है ना रोड के साइड में, रोड का जो साइड दिख रहा है ना, वहाँ पे मैंने गड्ढा करके दफना दिया था। तो उसको भी लेके थोड़ी बहुत सी लड़ाई हो गई थी, क्योंकि जिनके खेत के सामने मैंने लगाया था, जिसके खेत के सामने मैंने उसको दफनाया था, वो कह रहे थे कि तुमने यहाँ पे क्यों दफनाया। मैंने बोला यार ये क्या बात होती है, बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई थी। चलो कोई नहीं, छोड़ो वो सारी बातें। एंड यहाँ पे ऊपर देख सकते हो इस टाइप का ये सारी चीज़ें जो है मेरी मम्मी ने करी हुई हैं। भिंडी भिंडी का पेड़ है ये सब। मम्मी इंतज़ार करिए कि कब ये लग जाए। मम्मी को ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद है, पेड़ वेड़ लगाना, ये सब्जियाँ लगाना, वो उनको बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। और यहाँ पे इसके बाद मैं गई थी इन छोटे-छोटे पत्थरों को इकट्ठा करने। घर के सामने जो है मटेरियल रखा हुआ, जैसे कि रेत हो गया, बालू हो गया, तो रेत में से ना वो जो पत्थर नहीं निकलते इतने प्यारे प्यारे डिज़ाइन के, कलरफुल, कोई ब्लैक है कोई ब्राउन है और अलग-अलग शेप के, तो उनको मैं कलेक्ट करती हूँ। तो एक दिन बैठ के मैंने उनको कलेक्ट किया था यहाँ पे साइड में, तो वही मैं उठा के ले जा रही थी। नहीं तो क्या हो रहा है ना, बारिश हो रही है ना, तो ये जो पत्थर जो मैंने कलेक्ट किए थे थोड़े बहुत, तो ये ना दबते जा रहे हैं उसके नीचे, इसलिए मैं उठाने जा रही थी।
जब मैं छोटी थी ना तो मेरे को ये चीज़ करना बहुत ज़्यादा पसंद थी। इवन मुझे अभी भी ये सारी चीज़ें करना बहुत ज़्यादा पसंद है। बट अभी मैं जो कलेक्ट कर रही हूँ ना, ये किसी रीज़न के लिए कलेक्ट कर रही हूँ। छोटे में तो कलेक्ट करके मैं इधर फेंक देती थी, वहाँ फेंक देती थी, पर इन सबको ना मैं इकट्ठा कर रही हूँ। कहाँ कर रही हूँ मैं दिखाती हूँ। मैंने बहुत सारे इकट्ठे करे, इवन मेरी मम्मी भी हेल्प करती है इस चीज़ में। देखो ये सारे, पर आरती इसको कलेक्ट क्यों कर रही हो पता है क्यों? क्योंकि मैंने मैंने ये सोचा है जब मेरा घर तैयार हो जाएगा ना तो मैं इसको डेकोरेट करने के लिए यूज़ करूँगी। जैसे ट्रांसपेरेंट बाउल होता है उसमें पानी भर के उनमें इन पत्थरों को डालूंगी, इतना सुंदर लगेगा। पैसे खर्च नहीं करने पड़ेंगे ना यार, इतने सुंदर सुंदर पत्थर फ्री में मिल रहे हैं। उसके बाद बारी आती है शूट की। नहा धो के फिर मैं शूट के लिए गई एंड हेल्प किया मुझे मम्मी ने, क्योंकि ये जो शूट करना था ये साड़ी को लेके करना था। एंड बैकग्राउंड आप घर का देख सकते हो, घर अभी तैयार हो रहा है गाइस, तो धीरे धीरे सारी चीज़ें होंगी। बट स्टिल मैं जैसी भी कंडीशन में हूँ मैं कोशिश कर रही हूँ कि वीडियो लेके आऊँ, वीडियो का गैप ना हो। एंड मम्मी ने हेल्प की थी साड़ी पहनने में एंड फ़ोटो वगैरह खींचने में, वीडियो वगैरह शूट करने में। और ये वीडियो ऑलरेडी लाइव हो चुकी है, जा चुकी है, आप लोग ने देखी ज़रूर होगी। एंड ऑल्सो आप लोग बहुत ज़्यादा पूछ रहे थे ये ब्लाउज़ कहाँ से लिया जो मल्टी कलर का है, तो ये ब्लाउज़ मेरी मम्मी का है, मुझे फिट नहीं हो रहा था, मम्मी ने जैसे तैसे एडजस्ट किया था। और बाकी साड़ी तो मैंने ऑनलाइन मंगाई थी, वो सारी चीज़ें तो मैंने ऑलरेडी वीडियो में बता चुका है, आपने देखा होगा ये सारी चीज़। एंड आफ्टर शूट ये रूम का हाल देख सकते हो कुछ इस टाइप से। देखो आधा रूम तैयार हुआ है, आधा हुआ ही नहीं है, फिर भी मैं शूट करके आपको वो वीडियो देने की कोशिश कर रही थी। एंड उसके बाद ना मैं थक चुकी थी यार शूट के बाद, मतलब अजीब सा मौसम, एक तो गरम गरम लग रहा था। एंड बाद में जब ये ऐसा ठंडा सा मौसम बना, हवाएं चल रही थी और धूप एकदम गायब सी हो गई थी, देख रहे हो ना ऐसे आसमान में इतना सुंदर और इतना ज़्यादा मतलब लग रहा था मेरी थकान चली गई हो, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। हरी भरी चीज़ देख के सुकून ही मिलता है। और छत से छत पे मैं चली जाऊँ तो आसपास हर जगह हरियाली हरियाली, गांव का यही मज़ा है कि हर जगह ना हरियाली हरियाली दिखाई देती है, हर जगह हरा भरा हरा भरा। और वो वाली रोड जो कि मैंने आपको अभी दिखाई थी, एंड वापस से दिखा देती हूँ। मटेरियल नीचे रखा हुआ है, उसको ढक के रखा गया है क्योंकि बारिश होने लगती है, मटेरियल सब बह जाता है, तो वो सारी चीज़ें ज़रूरी हैं। जो क्या बोलते हैं उनको, अ, जो लंबे लंबे होते हैं बिछाते हैं, तिरपाल टाइप, तिरपाल बोलते हैं। और ये रोड है, इधर पे जो व्यू आता है ना शाम का, ओह बता नहीं सकती हूँ, इतना सुंदर इतना सुंदर। मैं ना इंस्टा पे डालूंगी वो सारी चीज़ें, तो वहाँ पे अगर Follow करना होगा तो मेक श्योर आप जाके ज़रूर चेक करिएगा, या फिर बस वीडियो देखनी हो तो भी आप देख सकते हो। एंड यहाँ पे जब मैं वीडियो शूट करी थी तो ये बंदर आ गया और मैं सोची मैं करूँ क्या, मैं सीधे पुतला बन के खड़ी थी। ये मेरे दिन का खाना, चावल और मुझे वो नहीं पता उसको क्या बोलते हैं, मम्मी ने कुछ बेसन से बनाया हुआ था, एंड आलू की सब्जी। हम्म सो गाइज यहाँ पे मैं ख़त्म करती हूँ अपने ब्लॉग को, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye.